फ्रेंड I hope आप सब लोग अच्छे हो तो इस जो सिरीज चल रहा था उसका आज का जो टॉपिक रहेगा आज का टॉपिक रहेगा हम लोग कैसे लॉग इन करेंगे ठीक है और उसके बाद सिर्फ और एक विडियो रहेगा उसमें गेस्ट लॉग इन वाला फिचर्स हम लोग करके यह जो पूरा जो सीरीज है यह complete हो जाएगा ठीक है तो मैं पहले एक काम कर लेता हूँ अगर लॉग इन अगर successful होता है तो वो क्या करेगा login हो के menu पे चला जाएगा तो एक हम लोग क्या करते एक मेनू का हम लोग कुछ कर लेते तो हम लोग को थोड़ा easy हो जाएगा समझने में ठीक है login हम लोग एक add news into project कर लेते और इसको नाम देते है मेनू मेनू नाम दे दिया इसका ठीक है और इसका जो है बाकी सब का कैसा रखा एक बद देख लेते हैं तो मेनू का भी ऐसा सेम रख देते हैं 720-120 ठीक है यह हो गया मेनू और इधर हम लोग क्या करते हैं यह जगा पे जाते open to explorer यह आते हैं और इधर एक folder बना लेते हैं देखो system same to same जाना तो बाद में क्या होगा easy हो जाएगा कई से भी मैं उठा के डाल सकते हो ऐसा कोई बात ने पर फिर भी डालूंगा ठीक ठाक करके सब कुछ सही में जाऊंगा तो बाद में काम करने में सुविदा हो जाएगा ठीक है Ctrl-C Menu Ctrl-V हो गया तो यह हो गया चलो यह है और अभी हम लोग मीडिया पे जाते हैं एक refresh माल लेते हैं इधर नहीं आ रहा है लोग इन रेइस्टेशांचल एक बर बंद कर लेते हैं फिर से चालू कर लेते हैं वो Menu नहीं आ रहा है मैंना Menu का जो फोल्डर बनाया वो नहीं आ रहा था ठीक है चलो इसदम नीचे जाता है Media यह देखो Menu आ गया Menu को खोल लेते हैं और यह Menu पे जाता हूं इधर डाल देता हूं Fit to Skin Size और इधर एक Add Text कर देता हूं इसका नाम देता हूं Menu M-E-N-U चलो हो गया और ज्यादा कुछ करने का ज़ूरत नहीं है Menu ठीक है और अभी में जो है मेन पे जाना है और इधर इंक्लूट करना है और एक बार चेक कर लेते हैं एक बार जस्ट चेक कर लेते हैं चेक करने का ज़ूरत नहीं इतना सा नॉर्मल चीज़ है कोई दिक्कत ऐसा है नहीं मेनू है ठीक है तो अभी हम लोग को क्या करना है हम लोग इन के लिए जितना भी हम लोग लास्ट वीडियो में किये थे काम उसको थोड़ा अभी हम लोग को चेक करना है ठेक है सही है तो अभी मैं क्या करूँगा अभी मैं यह इधर id डालूँगा इधर password डालूँगा और play में क्लिक करूँगा और यह क्या करेगा login होगा या इधर तीन option मैं इधर create करूँगा एक तो होगा है हो गया login के लिए login हो जाएगा नॉर्मल दूसरा हो जाएगा कि अगर वो user नहीं है वो मुझे बता देगा user नहीं है और इधर क्या क्या चीज है यह देखू इधर मैं user id ले रहा हूं और एक password ले रहा हूं जो connection है database के साथ connection create किया और मैं इधर क्या बोल रहा हूं select star form user table जो table मैं वह 00 wavost में बनाया था वह where uid equal to यह वाला जो भी मैं id भेज रहा हूं तो इसको मैं query run कर रहा हूं करने के बाद एक normal variable लिया इसमें कुछ है नहीं अभी इसलिए 0 लिख के रखो आप लोग अगर हो सके तो इसमें आप blank भी रख सकतो कुछ भी नहीं रख सकतो इसमें इतना importance है फिर मैं क्या कर रहा हूं यह run जो query है यह अगर true है यह अगर run अगर होता है तो मैं check करता हूं कि यह जो serial number है यह एक z wall के एक variable लिया कुछ भी आप ले सकता ऐसा कुछ नहीं उसके अंदर यह वाला मतलब जो भी data है वो मैं ले रहा हूं और उधर जो password है already database के अंदर जो password है वो password ले रहा हूं और database के अंदर यह यूजर ID अगर present है यूजर ID के अंदर जो भी coin है वो मैं ले रहा हूं ठीक है यह थीनों चीज़ ले रहा हूं लेने के बद फरस्ट कdeterm है चर्ण कर रहा हूं यह blank है के नहीं भी अगर blank है तो मैं क्या कर रहा हूं एक थोड़ा I can read lack है मतलब serious number अब्र कुछ नहीं है जो यूजर आईडी ये यूजर आईडी किसी भी सिरियल नंबर पर नहीं है ठीक है मतलब ये ब्लैंक है किसी भी सिरियल मतलब ऐसे लनों के अंदर नहीं है इसका मतलब का है यूजर पेजेंट ही नहीं है तो मैं क्या कर रहा हूँ ये पी के अंदर जो पी मैं इधर मैं 0 लिया देखे वो P के अंदर में minus 1 डाल रहा हूं ऐसे minus 1 double equal to डाल रहा हूं यह equal to equal to उसके बीच में minus 1 डाल रहा हूं तो minus 1 अगर मुझे अगर मिला तो मुझे यह समझना है कि user present नहीं है अच्छा second case second case में क्या है यह not equal to blank है मतलब वो जो serial number है उसमें कुछ ना कुछ है यह है तो मैं क्या कर रहा हूं उसके अंदर घुस रहा हूं और P के अंदर minus 2 डाल रहा हूं तो मुझे क्या मिलेगा minus 2 मिलेगा minus 2 का मतलब क्या हूँ रॉंग password ठीक है और ठीक उसके बाद मैं क क्या check करो pass जो मैं इधर से मुझे मिल रहा है pass और उसके साथ मैं किसको compare कर रहा हूं PA SS को PA SS कहां से मिला PA SS मुझे मैं मेरा जो user है वो send कर रहा है वो एक password send कर रहा है और मुझे अगर user present है तो database के अंदर मुझे एक password मिल रहा है ठीक है तो ये दोनों password को मैं क्या कर रहा हूँ फिर से compare कर रहा हूँ पहले तो मैं इसको इधर मैं एक P के अंदर घुसा दिया कि ये wrong password ये पहले ही मैं इधर डाल दिया ठीक है उसके बद मैं check कर रहा हूँ अगर ये अगर दोनों अगर same नहीं है तो ये इसके अंदर घुसे गई नहीं ठीक है तो ये वाला P क्या होगा इधर print होके आएगा तो मेरे पास क्या आएगा minus 2 minus 2 मतलब मुझे समझ में आज जाएगा ये password wrong है और ये अगर same है तो इसके अंदर घुस गया तो P इधर minus 2 था change करके P को क्या हो गया सिर्फ 1 हो गया 1 मत मतलब ये Buy different है और उसके सथ मैं क्या करने और भी एक चीज मैं बेज रहा हूँ इधर मुझे goal मिला ये वाला जो क्याने वहasan मैं क्या प्याद उसके साथ concatination करके मतलब. उसके साथ हएधर और दोनों जो string है वो जूर जाता है concatenate करके मैं क्या कर दो इसको add कर दो तो p के अंदर ये वाला चीज पुड़ा आ जाता है और मैं same कर देता हूँ अभी मुझे क्या मिलेगा one मिलेगा अगर one मिला तो मुझे समझ में आ जागा कि ये सही है तो चलो check कर लेते तो मैं क्या करता हूँ फिलाल मैं 00 host post में जाता हूँ इधर मैं पहले login कर लेता हूँ sign in मैं मेरा जो gmail account है उधर से sign in कर लूँगा या मैं तो log out नहीं किया शायद login हो भी जाए ठीक है चलो देखते हैं I think आप लोग को समझ में आ रहा है चलो login हो जाए जल्दी एक्चुली फ्री में थोड़ा तो लेत होगा पुरा फ्री में मैं सिखा रहा हूँ यह पुरा फ्री का है आप लोग जब सीख रहे हो तो यूज करो जब आप लोग सीख जाओगे एन कोई पर्टिकुलर कोई एक live server live अगर app पे अगर काम कर रहे हो तो आप लोग तब क्या करना पर्चेस वाला कुछ कर मतला फ्री में मत जाना नहीं तो अधिकत हो जाए है कि इसकू कितना loaded है मतला क्या जोंक्त कर पे लोगا है फिर फिर से करता हूं sign-in ये हो गया login with google ये हो गया तो ये है मेरा website ये मेरा website है मतलब website में कुछ डाला नहीं इसलिए ऐसा है ठीक है और इधर मैं करता हूं ये manage website manage website इसके अंदर tools tools के अंदर दो चीज़े एक हो गया file manager upload file और दूसरा हो गया database manager और ये database manager के अंदर हम लोग php में admin भी खोलके रख लेते हैं ठीक है दो चीज़ हो गया मेरा ये public.html लास्ट दिन माई दिखाया था इसके अंदर new data add new data था और connection का जो file मैं डाला था वो था ठीक है और ये हो गया हमारा database और database के अंदर जो भी है ये आप upload कर रहा हूं upload file और upload file में मैं क्या कर रहा हूं ये जो login check login वाला इसको हो गया थोड़ा बड़ा हो गया आप लोग I think समझ में आएगा तो इधर मुझे देखो minus one मिलेगा अदर्वेस minus two मिलेगा या normal one मिलेगा ये तीनों में check करेंगे ठीक है तो इधर है id ये क्या था sorry check login.php ठीक है chklogin.php ओके check करता हूं देखो minus one आया minus one का मतलब क्या है minus one का मतलब है user present ही नहीं है ये वाला ठीक है अभी इसके बाद मैं इधर क्या कर देटा हूं पापा बोल के मेरे पास है और पापा का password पापा ही है तो पापा का password में मैं एक 5 डाल देता हूं सेव कर देता हूं मतलब पासवार्ट रॉंग है तो पासवार्ट रहेगा तो क्या आएगा आपका यह वाला माइनस टू आएगा ठीक है मैं रिफ्रेश कर देता हूं देखो माइनस टू आया ठीक है और सब अगर सही रहेगा सब अगर सही रहेगा देखो इसका आईडी भी पापा है, password भी पापा है, save कर देता हूं, तो मेरे पास क्या जाएगा, one आएगा, और पापा के database में, पापा के database में देखो 90 coin है, मैं एक काम करता हूं, इसको 97 coin कर देता हूं, 97 coin हो गया, पापा के जो database में, मैं change कर गये, 97 coin कर दिए, अब ये अगर सभी है, पापा पापा, पापा, डी, पापा पासर, अगर सभी है तो मुझे 1 मिलेगा, पलस 97 कोई भी इसके सादध आगा, देखो, रिफ्रेश करते हूं, देखो, 1, 97, फिर मैं अगर इधर ऑगर change कर देता हूं, 840, 840 कर दिया, और इसको मैं रिफ्रेश करता देखो 1 840 ठीक है तो हमारा यह जो script है काम कर रहा है एकदम सही में काम कर रहा है अभी मुझे इधर क्या करना है इधर हम लोग अभी app game kit से करेंगे तो यह दोनों को मैं इधर से हटा देता हूं और मैं app game kit से यह जो पापा और पापा जो भी है वो मैं app game kit के थुरू भेजू करते हैं और इधर हम लोग जस्ट देख लेते ही क्या है यू आईडी है और पास के जगा पी ए डबलेस पास है ठीक है इसको अभी हम लोग मिनिमाईस करते हैं और app game kit के अंदर चलते हैं तो पहला पार्ट तो हो गया अभी इधर हम लोग को क्या करना है काम करना है तो यह आईडी तो एडी आईटी यू आईडी हो गया यह वाला और यह पास के जगा इडी आईटी पी ए डबलेस पास हो गया और यह प्ले के जगा SPR PLAY चलो यह तीन चीज हमारा हो गया और यह भी कर देते हैं SPR guest login SPR GUEST guest login चलो हो गया तो यह तीन चाचीज हो गया हमारा यह एडी टी यू आईडी एडी पास और SPR PLAY यह तीन चीज हम लोग हो गया अभी इदर हम लोग को क्या करना है इदर हम लोग को जो भी पोग्राम है वो लिखना है तो इदर हम लोग क्या करेंगे यह वाला जो है अगर इसमें अगर क्लिक होता है इसमें अगर क्लिक होता है यह वाला इसमें अगर क्लिक होता है य if get RIT HIT hit test Ctrl V इसमें अगर click होता है and ये वाला पुड़ा copy test ये वाला पुड़ा अगर है तो end if and if तो ये हो गया हमारा login का अगर हमरा login ये play में अगर click होता है तो मुझे क्या क्या करना है तो पहली बात तो ये मैं थोड़ा चले जाओंगा register के अंदर register के अंदर क्या किया मैं ये तीनों चीज क्या तो ये तीनों चीज को इधर से मैं copy कर लेता हूँ फिलहाल और login के जगा इधर मैं क्या करता हूँ control V paste कर देता हूँ ठीक है और इधर क्या कर रहा हूँ मैं common के अंदर ठीक है common variable ये जो common variable है ठीक है उसके अंदर हम लोग क्या करेंगे दो तीन चीज हम लोग काम करेंगे ठीक है पहली बात तो ये हमें ये coin वाला features नहीं लगेगा तो इसको मैं हटा देता हूँ मुझे क्या करना है ये password मुझे चाहिए और मुझे क्या करना है UID मुझे ये दो चीज चाहिए एक है UID और एक है PAWS इधर जो मैंने जो दिखाया UID और PAWS ये दो चीज चाहिए अभी ये दो चीज मुझे कहां से मिलेगा ये दो चीज मुझे मिलेगा ये दो जगा से मुझे मिलेगा तो ये दो जगा है ये वाला है तो इधर हम लोग को get EDIT edit B O X T E text edit box डेक्स to 파WARD से मुझे ये वाला मिल गया और इसको Ctrl C करते है Ctrl V करते है और पास्वरड और ये वाला है UID ठीक है ऑर इधर से मुझे UID मिलेगा Edit UID ठीक है तो ये दो हम लोग को मिल गया ठीक है और ये दोनो हम लोग क्या करेंगे एक है UID2 dollar equal to ये हो गया एक और PAS2 dollar ये हो गया तो UID2 के अंदर मैं just एक variable गया UID2 के अंदर मुझे UID मिल गया PAS2 के अंदर मुझे PAS मिल गया तो ये मैं हटा रहा हूं और इधर डाल रहा हूं UID2 dollar और इधर डाल रहा हूं PAS2 ठीक है तो ये दो चीज मुझे फिलाल मिल गया ठीक है और मुझे इधर कौन सी PHP का जो मतलब जो PHP का जो है कौन सी मुझे रन करना है check login.php तो इधर मुझे क्या करना है check login chklogin login.php मुझे डालना है website का नाम यही है बाकि सब कुछ ठीक है यह आ गया अभी response अभी क्या करेगा यह जो है यह response करेगा तो अभी मुझे क्या करना है इधर एक मैं function sorry इधर मैं message गरना हूँ तो A M E W S H E message इधर R E S P P O N A C dollar ठीक है तो हो गया अगर सब कुछ अगर सही है देखो इधर देखो कुछ P A S 2 यह होगा 2 होगा ठीक है dollar डाल देता हूँ तो यह दोनों चीज मैं ID भेज रहा हूँ password भेज रहा हूँ check logging और इधर मुझे message मिल जाएगा जो भी है एक बार मैं run करता हूँ तो इधर मैं क्या कर रहा हूँ play पे click कर अगर सब कुछ अगर सही है देखो message मुझे कुछ न कुछ मिलेगा minus 1 मतलब enter user ID ऐसे बोल के कुछ चीज है ही नहीं तो इसलिए मुझे minus 1 इधर आ गया ठीक है तो अभी इधर मैं क्या करता हूँ P A P A पापा अभी क्या आएगा user ID है पर password गलत है तो minus 2 आएगा play देखो minus 2 आगया अभी password भी ठीक है और ID भी ठीक है P A P A डाल रहा हूँ तो इधर आएगा 840 लास्ता वो आएगा उसके साथ 1 आएगा देखो क्या आता है यह देखो 1 आया उसके साथ 840 भी आया यह देखो आ गया तो हमारा login अभी अगर यह अगर सही है ठीक है अभी मुझे क्या करना है इधर से मैं करना पड़ेगा मुझे बस और कोई बात नहीं है तो इधर मैं डाल दिया कि यिछ इस कि अंदर रिस्पांस आ रहा है कि इसकि अंदर रिस्पांस आ रहा है मैं कि पहले क्षा हूं इसको पहले वॉन कर दे था हूं 1 के अंदर क्या आएगा minus 1 जो भी आएगा तो पहली बात अगर यह अगर है आपका Experience with a user not exist टीक है user not 이제 टीक है यह अगर अभी अगर माइनस टू है तो मैसेज क्या आना इधर मैसेज आना है P A A A S W R O N G रॉं ठीक है हो गया हो गया अभी थाड वाला एल सी और एक डालेंगे Ctrl C Ctrl V ठीक है अगर यह अगर 1 है तो इधर मुझे मैसेज डालना है A W L O K ठीक है यह तीन चीज़ है इधर से मैसेज को फिलाल हटाता हूँ और एक पर रन करके यह भी चेक कर लेता हूँ सब कुछ सही के नहीं आ गया जो भी होगा कुछ नहीं आ रहा है तो इसको 1 1 की ज़र इसको मैसेज रखता हूँ यह जो था इसके बगलवला मतलब पहले वाला है 1 और यह जो है इसके बाद का है 2 तो इधर जो मैसेज जो आता है इधर का जो मैसेज आता है यह है दूसरा और यह जो है मतलब यह जो इसके एकदम आगे वाला है 1 तो आगे में तो कुछ नहीं है ब्लैंक है और उसके बाद यह है 2 और यह हो गया 3 ठीक है समझ में आया तो इधर देखो मैं 2 डाल दिया 2 पैड़मी तो मतलब दो नंबर टोकें डाल दिया तो दो नंबर टोकर में जो आ रहा है माइनस वान आया तो इधर डाल दिया कि उसर नॉट एक्सिस्ट हो गया अभी इधर मैं डाल रहा हूं PAPA तो ALL के अगया अगर पास्वार्ड अगर डलता हूँ तो आएगा पास्वार्ड wrong password ये देखा आगया wrong password तो अभी अगर आपका अगर ये अगर All OK हे तो आपको क्या करना है इसको न रेइस्टर को गेट्स प्राइट एक्स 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 यह वाला अगर एक्सिस्ट करता है क्यों क्यूं कर रहा हूं मैं अभी बता तो एक्सिज कर रहा है तो एक चीज करूंगा क्या करूँगा मैं ये वाला जो scene है इसको मैं delete कर दूँगा login underscore sync के जगा login को मैं clean up कर दूँगा इदर ठीक है log in log in underscore c len up clean up ठीक है और क्या करूँगा मैं ये वाला जो है scene ctrl c इसको change करके menu कर देता हूँ ctrl c ctrl v देखो menu का अभी काम नहीं करूँगा पर फिर भी मुझे menu करना है m e n u करूँगा और menu को इधर ही मैं डाल देता हूँ क्योंकि इसके लिए अलग सा program मैं लिखा नहीं अभी फिलाल menu इधर ही डाल देता हूँ पी यू पी यू पू पू चलो देखते क्या है यह हो गया रॉंग पासवर्ट ठीक है अभी इसका अगर सही पासवर्ट मैं अगर डालता हूँ ठीक है तो इस में क्या हो जाएगा क्लिक करता हूं तो देखो क्या हो गया अभी मैं all ok क्लिक करूंगा तो यह चैंज होके अंदर चला जाएगा ठीक है देखो menu पर आ गया ठीक है तो यह हो गया all okay में अगर मैं click कर और यह देखो यह अगर सही हो गया तो क्या हो गया automatically यह क्या हो गया change okay all okay से यह change okay मुझे तो पहले तो एक message दिखा दिया कि all okay है फिर क्या किया मैं इसदर इसको clean up कर दिया और यह जो है इसका जो मतलब scene है उसको change करके menu कर दिया और menu के इधर मैं sync कर दिया अभी यह मैं क्यों डाला यह इसलिए डाला कि यह तो यह function के अंदर है जब मैं इसको clean करूंगा login को जब मैं clean कर दूंगा यह सोचने का बात है login को जब मैं इधर से clean कर दूंगा तब यह क्या हो जाएगा जानते हो तब यह हो जाएगा जब इधर से यह निकल के जब यह 51 पोजिशन पर आएगा तब उसको login रेइस्टर नहीं मिलेगा जब नहीं मिलेगा तो इधर आपकर कार्सनर जब यह जब दिखा देगा घुर मैं इसको अब यह यह ट बाक ब्रॉप पाप यह दहिस्ट अब प्ले लाइन तो इसलिए मैं इधर यह वाला लगा दिया कि यह भी चेक करो अगर है तो इसके अंदर जाओ नहीं है तो पूरा फंक्षन से भी निकल के चले या कोई दिक कर नहीं तो आज का जो वीडियो है आपको समझ में आया यह सिर्फ है लॉग इन बादा फिचर्स भी आपके रेजिस्टर करना होता है वो भी समझा दिया था अभी नेक्ट वीडियो में मैं आपको समझाओंगा कैसे अगर कोई बंद अगर रेजिस्टर भी ना करे ठीक है लॉग इन भी ना करे कुछ भी ना करे रेजिस्टेशन भी ना किया लॉग इन भी ना किया वो डालेक आया गेस्ट लॉग इन पर जाइस्ट क्लिक कर दिया तो उस टाइम में आपको क्या करना यह नेक्स्ट वीडियो आएगा वो नहीं से देखना तो आपका यह वाले जो लॉग इन सिस्टेम जो है पुड़ा आपको समझ में आ जाएगा और आप खुद के हिसाब से आप कुछ भी अप्लिकेशन बना सकतो यह लॉग इन फीचर लगा के ठीक है तो आज के लिए इतना सा अगर वीडियो अच्छे लगे लाइक कर देना लोगों के साथ शेयर भी करना और अगर कोई दिक्कत है तो कॉमेंट बोक्स में लिग देना मैं अब्वियसली एंसार दे दूंगा ठ ठीक है तो आज की लिए इतना सा थेंक यू भी मैच एंड बाई बाई बीविवन